तो नमस्कार आप सभी को। और भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार Pawan Singh की साल 2016 में जिद्दी फिल्म आई थी। वही बॉलीवुड फिल्मों के सुपरस्टार सनी देओल की फिल्म जिद्दी साल 1997 में आई थी। इन दोनों फिल्मों को क्या है कलेक्शन, इन दोनों फिल्मों के क्या है बजट, आज की इस खास रिपोर्ट में आप सभी को हम बताने वाले हैं। और क्या सुपरस्टार Pawan Singh की जिद्दी फिल्म ने सनी देओल फिल्म को किस तरीके से टक्कर दिया, किस तरीके से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के मामले में पीछे कर दिया और 22 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया, आज की इस खास वीडियो में आप सभी को हम बताने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे channel पर। तो सबसे पहले आप सभी को हम बता दें कि सुपरस्टार Pawan Singh की फिल्म साल 2016 में रिलीज़ हुई थी और इसकी जो बजट थी वो लगभग 3 करोड़ रुपए थी। जी हाँ, 3 करोड़ रुपए Pawan Singh की फिल्म भोजपुरी फिल्म जिद्दी की बजट था। वही बॉलीवुड फिल्म जिद्दी की बात की जाए तो आप सभी को हम बता दें कि जो इसकी लागत थी, बजट थी, वो लगभग जी हाँ 4 करोड़ रुपए का बजट था, लागत था जिद्दी फिल्म का, जो कि सनी देओल की फिल्म थी। तो बजट के मामले में तो Pawan Singh की फिल्म का 1 करोड़ कम लागत था। अब बात कर लेते हैं इन दोनों फिल्मों की कमाई के बारे में। तो आप सभी को हम बता दें कि सनी देओल की फिल्म जो कि साल 1997 में रिलीज़ हुई थी, आज से ठीक 22 साल पहले, उस फिल्म का कलेक्शन था वो लगभग 200 मिलियन बताया जा रहा है। जी हाँ, 200 मिलियन यानी लगभग 20 करोड़ रुपए के आसपास कलेक्शन रहा। 30 दिनों तक सिनेमाघरों में फिल्म लगी रही, यानी एक महीने तक सिनेमाघरों में फिल्म लगी रही और काफ़ी ज़्यादा इसने कलेक्शन किया। वही बात की जाए सुपरस्टार Pawan Singh की फिल्म जिद्दी की, तो आप सभी को हम बता दें कि 3 करोड़ की लागत में फिल्म बनी थी और आपको बता दें कि लगभग 40 दिनों तक सिनेमाघरों में फिल्म लगी हुई थी। वही कलेक्शन की बात की जाए तो लगभग 250 मिलियन के कलेक्शन रहा Pawan Singh के फिल्म जिद्दी का। जी हाँ, 250 मिलियन यानी लगभग 25 करोड़ का कलेक्शन, 25 करोड़ रुपए का कलेक्शन Pawan Singh की फिल्म जिद्दी करती है, जो कि कहीं ना कहीं बॉलीवुड फिल्म जिद्दी से 5 करोड़ अधिक कलेक्शन करती है, ज़्यादा कलेक्शन करती है। तो Pawan Singh ने 22 साल पुराना ही रिकॉर्ड तोड़ा है। वैसे अपने आप पे दोनों फिल्में अलग अलग हैं और इन दोनों फिल्मों की अलग अलग ऑडियंस है। और वैसे भी ये कम देखा जाता है कि कोई बॉलीवुड फिल्म को टक्कर दे रही है भोजपुरी की फिल्म। वैसे सुपरस्टार Pawan Singh की जब भी फिल्म सिनेमा घरों में लगती है, वही बॉलीवुड या साउथ इंडस्ट्री की कोई फिल्म लगती है तो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से टक्कर देते हुए नजर आती है सुपरस्टार Pawan Singh की फिल्म। तो Pawan Singh ने एक तरह से 22 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ के अपने फिल्म का एक तरह से नया इतिहास रच दिया है। Pawan Singh ने Bhojpuri industry में जब भी Pawan Singh का नाम लिया जाएगा सबसे ऊपर लिया जाएगा। तो इन दोनों फिल्मों में से आप सभी को कौन सी सुपरहिट फिल्म लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और भोजपुरी की सभी तरह खबरें जुड़ने के लिए सबसे पहले इस channel को सब्सक्राइब कर लीजिए इस लाल रंग के बटन को दबाकर, बिल्कुल फ्री में। धन्यवाद।